गुड इंविंग अर्यवन और वेल्कम तो दो दॉट सॉल्विंग सेशन अभी लोग दीरे दीरे देल कम वो जॉइन करते हैं तो 9.15 हो गया है तो हम लोग स्टार्ट करते हैं फिर दॉट सॉल्विंग अजया है विखने में अभी हैव मैं मेंसेज डाल देता हो इपर अचला फाइन तो हम लोग सेक्वेंश में जाएंगे तो अ अर्षद कां जी यू कैन अन्म्यूट एन आस्कर कोईरी अजया बुलिए अजया जैसे कि आपने जिसे आज बताया था जैसे कि प्रिवेज डेहाए ब्रेक करने के बाद ही उसके अंदर एंट्रे लेना है बराब कौनसे स्टॉक में इस बेंग निफ्टी में सर में आज पेटिन हजार की आचा बैंग निफ्टी की पोल बाई कर द तो मेरा एसेल तो हिट नि हुआ पट में सर में टार्गेट भी पूरा नहीं हुपाया कब बाई के थी कौनसे टाइम पर सर मैंने अपने ये वन थर्टी देड़ बजे के असपस मतलब यहां पे टॉप पे बाई किया एक्डम ना नी सर वोजे जुसना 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 अपन मेरे मानना था जिसकी अपन उसको और जिसकी उसका और कैसे हो सकता है अज का देखिए इक सिंब्ल चीज है अज अगर आपने देखा होगा तो अपना जो वोलीटेर इंडेक्स है उसको पाच परसेंट डाउन था इंडिया विक्स दावन। तो आपका उसमें एक चीज आपको ध्यान रखनी है कि अगर आपका विक्स डाउन है तो जैसे ही थोड़ा सा मार्केट वोलिट मतलब एक मोमेंटम कम हो जाता है प्रीमियम बहुत फास्ट गिरते हैं सडनली एकदम गिर जाते हैं प्रीमियम तो ऐसे टाइम पर अगर विक्स सडनली ऐसे क्योंकि वो लेस वॉलिउम से जा रहा है उपर रिदूसिंग वॉलियूम से उपर जा रहा है तो बैंक निफिटी ऐसा बहुत बार करेगा एक सिंगल केंडल सीधा यह जो भी पुट से ट्रैप करने के लिए विए बड़ी सी बना जेता है तो आप कभी भी कॉ आप्शन टार्गेट पर इसलिए है क्योंकि सेम विक्स का इंपक्ट है जो विक्स तीन परसें साथ डाउन है तो आप्शन के प्रीमियम राइज ही नहीं होते हैं अच्छे से वह स्टॉल हो जाते हैं अब जैसे फॉर एक्जामपल एक आज का 35 आपने 35,000 भाई किया था ना आप यहां पर देख सकते हैं कि जैसी ब्रेक आउट किया 40 एक ही स्पाइक मानी वो सस्टेन नहीं हुआ और जैसी सस्टेन हुआ वो विदिन नेक्स 15 मिनिट्स में पूरा का पूरा उसका खतम कर दिया मार्केट में वही सार मेरा वही तरसको मेरे 27 पाई करा था तो उसको मे बराबर अब यह जो है क्योंकि अब यह भी या तक नहीं कि 35,000 एक बिग राउंड नंबर है अब मार्केट में कैसा होता है कि जो अब जैसे लास्ट रैली मार्केट में स्टार्ट हुई तो बहुत लोग अब प्रेडिक्ट करते एक्सपेक्ट करते कि मार्के 35,000 के उपर चला जाएगा क्या है बहुत लोग 35,000 के कॉल बाई करने को मतलब कूचते है कि आप चलो यह बढ़ रहा है बाई कर लेते क्या होगा जास्यादा 20-30 रुपे का स्टापलस रहके बाई कर लेंगे तो ऐसे केस में यही रहता है कि बिग राउंड नंबर के आसपास मार्केट हमेशा थोड़ा सा हमेशा गेम खेलता है जैसे 34,000 होगा 35,000, 36,000 अगर वीकली एक्सपारी इन नंबर के आसपास है तो बहुत बार आप देखोगे कि इसके उपर जाता है और कभी-कभी इसके नीचे फिर एक्सपार कर लेता है या इसके एकदाम आसपास एक्सपार करेग इन स्राइक के हिसाब से बाइंग करती कि 35,000 के आसपास आ रहा है चलो बाय कर लो यह 20-30 रुपे का है 100-200 रुपे का हो जाएगा तो मज़ा आ जाएगा तो आपका जो है अगर आपने बाइंग के मोमेंटम में कोई प्रॉलिम नहीं और अपने ट्रेलिंग स्टॉप मतलब एग्रेसिव ट्रेल किया वो भी सही है क्योंकि विक्स रिड्यूसिंग था और अगर अग्रेसिव नहीं करते तो वह एक केंडल में देखो पूरा प्रॉफिट लेके भी चला गया था तो इसली कि आपका जो अपने पायर में आप जो लेते हो ना सर वायर सेस्में ल में जो रहता है मेरे हैज अकाउंट जो पोजिशनल है वो चलते रहते हैं उसमें कभी इंट्राडे जादा नहीं होता है कभी होता है कभी नहीं होता है उसमें बहुत कम होता है बाकी के जो अभी उसमें हम लोगों ने जो यह डाला ता या पर जीरुदा क्या अकाउंट श जो था जिसमें expiry में हमने 34 800 का दो लॉट बाई किये थे और 35,000 के चार लॉट सेल किये थे तो यह रिशो हो गया था यह एज expiry में दोनों साइड बनाया था उसका रीजन यह था कि प्रीमियम मार्केट में बहुत कम थे तो किसी भी साइड एक expansion आया उस साइड हमारा profit बढ़ता अब यह maximum प्रॉफिट इस सिस्टम का था 9000 राइट अब वह 34 900 पे expired हुआ अगर 35,000 पे expired होता तो 8000 तक जाता 34 900 920 के अरुआ इक्सपायर हुआ तो इसका maximum प्रॉफिट जो 9 8000 साधे 8000 था वह उसका आधा मिला अपने को नियरली मतलब 5000 मिला है अगर यह नीचे जाता अगर 34 जो expected रहता कि market बहुत बार जो week का trend होता है जैसे कि expiry के दिन market क्या करता है कि जैसे Tuesday Wednesday का जो trend बना है market में तो होता क्या है कि जब भी Tuesday Wednesday दो market आप चले जाता है यह इस expiry ने वो नहीं किया बट काफी expiry इस मतलब आपको 70% expiry जैसी मिलेगी कि जो Tuesday Wednesday का trend है Thursday को mostly वो second half में reverse हो जाता है उसका reason ही हो जाता है कि Tuesday Wednesday और Thursday first half तक बहुत लोग opposite side position बना लेते हैं जैसे put rating अगर market उपर जा रहा है तो बहुत सारी aggressive put rating market में हो जाती है अब वो put rating को shake out करना है वो shake out करना है put rating को तो market expiry के second half जब institutions का का काम हो जाता है उनका profit lock हो जाता है तो वो late जो enter है या फिर जो stop loss properly manage नहीं करते तब एकदम volatility opposite side आती है तो यहाँ पर हमने put side 300 का distance रखा था उसका reason ही है कि market अगर यहाँ से अगर यह गिरता समझ लीजए अगर यह इस zone से color change करता इस zone से अगर market गिरता तो सीधा pdh के around आता वो 34 400 पर था क्योंकि बीच में कुछ है नहीं उसको तो यहाँ पर हमारा put buy था और 34 100 34 100 जो था वो actually near to यह zone था जहां से उसका consolidation के बाद अप मूह start हुआ कर जो इसका base है 34 100 तो वहाँ पर sell था तो अगर यहाँ तक भी आता तो ideally अगर यह sell off होता तो expiry यह range में होती है उसका reason है कि इसके उपर जो भी first half में buyer से उसको trap करता अब यहाँ पर वो continued रहा वो trend end तक continued रहा और day high पर बंद वहाँ तो यह expiry इसलिए हमने दोनों side लिया था दोनों side मतलब अगर नीचे नहीं आती तो फिर वो क्या गड़ता कि 34 800 और 35,000 वाला जो area है 34 800 से 35,000 वाला area है इसके बीच में आता उसका reason है क्योंकि यह बीच में उसको कुछ है नहीं आता या तो यह उपर एक supply area था 34 800 35,000 पर और नीचे यह PDH का zone था ज expiry generally कैसे होती है expiry कभी भी किसी जो expiry के levels होते है वो कहीं भी ऐसे किसी जगे नहीं होती है या तो वो होगी किसी supply area के पास अगर उपर जा रहा है तो क्योंकि वहाँ पर कैसा है कि उस zone के आसपास जो call writers रहेंगे उनको डराएगा वो थोड़ा उपर जाके फिर नीचे आके वहाँ पर expire होगा या फिर जो expiry होगी वो जो weekly range है अगर उसको trending नहीं करना है जो ही Tuesday Wednesday का range है अगर उसको trend नहीं करना है उसके अंदर वापस आ जाता है तो मतलब जो Wednesday second half या Thursday morning को जो trending position लेते उसको वो trap करता है तो हमेशे expiry यह दो ही जगे पर weekly expiries institutions कराते है अब यहाँ पर या तो 34,800, 35 इसलिए जो बनाया है उसके पीछे भी logic है ऐसे कोई भी चीज जो भी trade करते है उसके ऐसे नहीं की कुछ भी करके देखो यहाँ पर यह दो reason simple है 34,000 यह supply area था जिसका lower part 34,800 था और higher part 35,000 था इसलिए वहाँ पर वो call side हमने 200 point का वहाँ पर रखा है second जो put side था PDH और यह था तो यह system आज बनाया था और वो system काम कर गया अगर यह नीचे आता put side अगर यह आता तो यह profit दो lot मतलब around 12,000 प्लस चले जाता क्योंकि put side 300 point का distance था call side 200 point का distance था अब यह जो distance है वह इतना कम वहाँ पर रहता क्योंकि market भी slow moving था और एक तरीके से premiums was less because wix reduce हो रहा थ तो उसने एकदम perfect जो था वहाँ पर play कर गया और वह बात खतम होगा इससे अब naked call buying का वही था कि wix गेर रहा था इसलिए आज option buying के लिए मतलब that was not the right day properly क्योंकि अगर जो भी spikes आएंगे उतनी जल्दी चलाफ हो जाते है ठीक है clear रहे चला thank you yes mohun sg you can ask your query hello जी हाँ मेरा ये question था जो अपने एक तो इस समझ नहीं आता जो extension और contraction आप बताते compression जो था वो इस समझे जो आप बॉक्स का भी example देख लेते आज आज का ही देख लेते जो एक्जामपल्स थे अपने टाटा स्टील और TCS के जो एक्जामपल्स थे और कोटेक्ट भी यहां पर देखें simple चीज़े कि आपका जो भी base building या contraction जिसको हम बोलते हैं जो भी contraction आपका आता है तो कैसे होता है कि market एक पहले expand करेगा expansion मतलब या तो PDH के उपर जाएगा या PDL के नीचे जाएगा बरबर यह चीज़ यह point आपको clear है है ना हलो मों जी आवाज आरी है अब फिर market क्या करेगा उसके बाद आप volatility expand उसने कर लिया क्योंकि वह एक तरीके से PDH के उपर जा रहा है या PDL के नीचे जा रहा है तो वह एक तरीके से direction लेने की कोशिश कर रहा है मार्केट तभी तो वह जा रहा है है ना पिछले दिन के range से निकलने की कोशिश कर रहा है अब में चीज क्या होती है कि बहुत बार first half में मार्केट नहीं निकल पा था अब यह देखे ताटा स्टील यह जो मूव है बहुत ही जबरदस्त मूव दिया है ना जो नीचे हमने failure अब हमने यह पर उसको reject किया था उसका reason भी मैं बता दूँगा बट आइडली जब ट्रैप ले प्ले किया बहुत हां बट प्रॉब्लम वही है ना डाई बजे के बाद दिया प्रॉब्लम वही रहता है कि रिस्क बढ़ जाता है तो यह मूव मतलब हमारा इसने इसका एसल स पर निकालना important अब देखें यह यह बहुत ही बढ़िया example है कि क्यों ट्रेडिंग एक रूल बेस्ट आपको मतलब चीजें हमेशा करनी चाहिए अब मार्केट में बेस्ट बिल्डिंग कैसा होता है कि volatility expand किया मतलब यह PDH के उपर गया ठीक है अब उसके बाद यह छोटी-छ उसको 874 फिर 880 और उसके बाद फिर डारेक्ट 890 जो भी उसका लेवल है वहाँ पर है second चीज पीछे के support resistance आपको देखना है एक मिट में crosshair बढ़ा कर देता हूँ पीछे के जो आपके support resistance होते है ना उसी के हिसाब से आपको देखना है जैसे कि let's take an example आपका ये वाला एक है ये एक resistance हो गया फिर ये एक resistance हो गया फिर ये एक resistance हो गया फिर उसके उपर 890 पर resistance है तो ये आपके 123 लेवल हो गया जो market में एक तरीके से वो stop हुआ है प्राइस बाद ठीक है अब अब जब यहाँ पे simple चीज है कि market ने जब breakdown दिया था अब हमा को जब उसका high and low mark करना है तो जो small candles जो बने हैं उसका high and low हमने आपके mark कर दिया तो ये आपका base बने मतला एक range बने रेक्टेंगल बने करेक्ट ये day high को ने ये कितने time पे हम decide करते हैं आपको down जो लेना होता है तो ये कितने points में लेना है ने उसका points पे नहीं रहता है कभी भी उसका रहता है कि जहाँ candle छोड़ी-छोड़ी candles बनी है उसका high और low कहां पे है तो ये जब पर market बार-बार touch कर रहा था नीचे एक बार touch किया उपर यहाँ पर दो बार touch किया इसी zone को तीन बार touch किया correct यह देखे 1 2 3 1 2 और फिर यहाँ पर इसने break कर दिया तो minimum two touches चीए volume dip हो रहा है बराबर तो वह चीज़े जब वहाँ पर होती है तो आपका वह range formation हो जाता है तो उस उसके बाद उसने नीचे breakdown दिया breakdown बिल्कुल WRC से था volume reduce कम था इसलिए हमने आपे discuss कि 50% of quantity से लेना है जो live station में थे उन्होंने वहाँ पर देखा था अपना trade अक्टिवेट हुआ था इसके बाद यह candle के उपर हमने SL यहाँ तक वेट नहीं गया उसका reason यह था क्योंकि जो इ यह हो जाता कि अगर sector PDH के उपर अभी भी है तो possible है कि यह शायद अभी ready ना हो गिरने के लिए अब इसते यहाँ पर क्या करते है इसको एंगल्फ कर लिया तो जैसे ही five minutes में अपने को एंगल्फ कर लिया हम यहाँ पर यह trade से five rupees के SL से निकल गया maximum 45 पास रुपए SL था अप candle बने सेक्टर ने भी breakdown किया रेंज से बट सेक्टर PDH के उपर था तो वह डिफरेंस था और इसने PDH को पहले break किया तो अगर सेक्टर भी PDH को break करता तो possibility जाधा रहती कि at least अगर उसको यह reversal भी देना है तो आपका target one hit करके देता हूँ यह अपना target बन था 855 से 856 वाला area ठी कि कुछ तो भी यहाँ पर गडबड है हमको यह trade में sell side नहीं रहना है और हम यहाँ पर निकल गए 861 के around यहाँ पर entry 860-861 और 865 के around exit max to max 4-5 rupees का SL अपन लेके निकल गए अब next है कि इसको observe करना कि अगर यह trap है सही में यह seller के लिए trap है तो यह opposite side breakout देगा but opposite side breakout देने में इसन इसे अपने को बनाना पड़ता है कि ने नी सेक्टर को आप नॉर्मल देखो box अगर वो रेंज में अगर जा रहा है तो बहुत बड़ी है बट उसके साथ जैसे यह सेक्टर ने भी डेलो ब्रेक किया था ने जब टाटा स्टील ने ब्रेक किया था बड़ाबर तो वह आपक आपका वो ही एक यहाँ पर सिंक्रोनाइज नहीं था अब यहाँ पर जब इसने स्टील निकल गए अब सेक्टर ने उपर ब्रेक आऊट Χा यह त सेक्टर भी डेहाय था पे आटक गया तो डेहाय पर याटका ऊपर से ट्राटा स्टील के पास प्र ओबलेम यहाँ पर यह थ पे अटका है तो सेक्टर का भी थोड़ा मिस्मैच था और एक तरीके से टाटा स्टील भी एक तरीके से थोड़ा सा एक काइंड ओफ अपने रेजिस्टन्स वाला जो एरिया था उसके ओपर क्लोजिंग नहीं दे पाया था इसलिए सेटप को अभी रिजेक्ट कर दिया और हंटे वो टाइम पास किया और वही के वही घूम रहता हूँ अब यह जो मूव है यह लास्ट में सेक्टर ने देखो जो यहां पर चीए था सेक्टर ने वो कितने बज़े किया राइट सेक्टर का धाई बज़े उसने वे सेक्टर ने भी पूरा ब्रिक किया एकदम है आपका हमेशा मार्केट में रिस्क बढ़ जाता है रिस्क हो गया था दो परसेंट ठीक है दो परसेंट रिस्क है तो इस प्रॉब्लम यहां पर यह होगी थी कि यह ट्रेट फिर रिजेक्ट करना पड़ा था विकॉस आपके रिस्क कापिटाइट से बाहर है अल्ब आप प्रॉपर अच्छे से ब्रेटाउट करता है तो डिफंटली यह ट्रेड हम अराम से ले सकते है क्यूंकि यह सेल सइट्ट ट्रैप करके वापस उपर अच्छे से लगना होता है मैक्सिम्म वन परसेंट आपने वीडियो देखे आपके मेल पर आया होगा आपने कौन सी मेल आईडी जीमेल आईडी दियो है तो आप कब रेजिस्टर किया था आपने लास्ट तीन चार दिन दो तीन दिन पहले ना हाँ तो आप मेल पर चेक कर लिया आगया होगा क्या माकेट गुरुपल आट जीमेल डाट कॉम से ठीक है कि यह सेम स्क्रीर अगर हमको लगाना हो तो वह क्या यह को स्पेशल है यह हमारे स्विं नहीं लगता है यह नहीं लगेगा यह ट्रीडिंग विया है नहीं जैसे आपने इंट्टी है और यह सारी शीजी आती है अपको बॉक्षा वहpeople होता है हमारे को चलेही है तो ज़्म सेटिंग से आप्य है कि अंवर निवा तब दीख नहीं हम डिखता है क्या है की लिकाना नुसुक्प करता है अच को राइ तो बार क्लोस यहाँ पर यह दिखते है उसके फीचर्स को यूटूब पर ट्रेडिंग व्यू या फिर आप फायर्स में अकाउंट उपन आपको देखने पड़ेंगे बहुत सारे फीचर्स रेडिंग व्यूव में आपको तो बार क्लोस फिर आपका ये कॉल जो आपको रहता है ये पॉप आउट है ना आपके आप उसमें अलग अलग कलर्स या जो आपको बॉर्डर बनाने वह सब आप कर सकते हो तो वह बहुत सारे फीचर से एक बार यूटूब ट्रेडिंग यूटूब चैनल है वह एक बार दे जाएंगे बस उसमें यह रहेगा कि आप पेड वर्जिन आप जब लोगे तो एक टाइम पर एक ही चार्ट आपको मिलेगा टोटल पेड में आपको मल्टीबल चार्ट मिलेगे जैसे यह वाले तो आपको यह तो ब्रोकर ही दे रहा है जिरोदा और यह फायर्ज वाले जो पर चार बड़ बरावा यह वाले एक कामगरिया आप अभी आप अभी आपको तो अभी मैंने एक लिंक पोस्ट की है अपने टेलेग्राम ग्रूप में जो गेम चेंगर की कम्यूनिटी है ना वहां पर मैंने लिंक शेयर की है तो फायर सेक्यूरिटी का अकाउंट ओपनिंग का लिंक है वो तो फायर सेक्यूरिटी एक ब्रोकर है बट यह जो ट्रेडिंग व्यू में जो चार्ट से तो फायर सेक्यूरिटी का ट्रेडिंग व्यू के साथ मतलब कुछ तो भी उनका है एक दूसरे के साथ अटेजमेंट पैच अप है उनका दोनो ही है आप भले जीरोधा में ट्रेड करो अब स्टॉक में ट्रेड करो लेकिन जो चार्टिंग प्लेटफार्म है वो फायर्स का सबसे बेस्ट है उसके अलावा कोई निक्यू कि जीरोधा में भी आप ये चार्ट देखूगे तो बहुत से केंडल्स के अंदर वहां पे एरर र दीजिए क्ल आपको फायर्स सेकूरिटी की तरफ से क्या यहां नहीं करना है। यहां मैसेज नहीं करना है। यहां पर दिन दिन पेंदर आपका आकाउंट उपन करके वहाँ पर दे देंगे। तो वो थोड़ा सा उतना मतलब जल्द से जल्द कर दीजे और अभी के अभी अपना नाम एक घंटे में डाल दीजे वहाँ पर सो दैट मैं कल तक उनको सारी आपकी जो डीटेल से वो डीटेल्स फरवर्ड कर पो तो ओपन कर लिजे टेलेग्राम कम्यूनिटी गेम जेंगर की जनको अठीक करना जनको अपन करना प्री और फ्री में रहेगा खोई अकांट मेंटनस चार्जा वो नहीं रहेगा अधा यह आप जो दिसाइड करने से को प्लिना है और ना आप मेल पहले देख लिए कंटेंट उसमें फुरी स्थ नोलेच कुरा ने लिए फिर वह आपको चीजे भी नहीं समझ में आईगी क्लिए तो वह देख लीजे पहला है ठीक है येस निलेश शी पहले सवाल है पहले सवाल है अगर पीडियाज पीडियाज के बीच में पर बिच में उसको इगनोर करना परता है क्योंकि में चीज उस पर कैसा है कि बेस बीडिंग इसका सबसे important concept है कि volatility expansion पहले होना चाहिए या उसके बाद volatility contraction होना चाहिए जब आपका PDHPTL के बीच में ही base build है तो वहाँ पे volatility expansion तो होई नहीं रहा है direct contraction से start हो रहा है तो volatility expansion, volatility contraction और वापस volatility expansion ये sequence होना चाहिए ब्राबर अगर आप PDHPTL के बीच में base build हो रहा है तो ये पहला अला stage नहीं हो रहा है क्योंकि वह पिछले week के range पिछले दिन के range के बीच में ही वह trade कर रहा है तो या तो फिर कैसा है कि इसका borderline case होता है कि एकदम PDH के चिपक के या उसको पास या PDL को एकदम you can say एकदम उसके पास base build हो रहा है वह consider होता है क्योंकि वह just range expansion zones है बट आपका जैसे एक example देख लेंगे अगर मिलता है तो जैसे कि for example यह आपके base building आप पकड़ लोगा ना जैसे कि यह example अब यह breakdown है यह चलेगा निक्योंकि यह PDH यहाँ पर है PDL यहाँ पर बीच में कई हो तो वह आपका work नहीं करेगा मतलब वहाँ पर क्योंकि यहाँ पर यह पूरा volatility contraction stage में ही है इसको expansion इसमें हुआ ही नहीं है ठीक है तो वह difference हो ठीक है PDH PDL important यह कल का base building important नहीं है क्योंकि बहुत बार कैसे होता है अब समय लीजिए कल का base build हो रहा है है ना जैसे यह यह केस में अब मार्केट बहुत बार क्या करता है कि कल के orders पड़े रहेंगे उसके मतलब टर्मिनल में मार्केट के मार्केट बहुत बार नया जब फर्स कंडल बनाती है ब्रेकाउट देता है उसमें प्रॉब्लिम में हो जाता है कि वो काफी बार आपका fail हो जाएगा अगर उसको इन लोगों को trap करने के लिए इन लोगों को एक डिरेक्शन ट्रेड दिलाने के लिए नेक्च देवो ओपनिंग में बड़ी कंडल मिलता है तो उसमें कैसा है कि आप यह इंट्रादे सेटप है इंट्रादे सेटप है तो हमें उस दिन का ही बेस्ट बिल्डिंग चीए क्योंकि उसका इंपॉर्टन सबसे हीएस रहेगा तो चल सकते है कावे से पंदरादेंग तो देखो कि नीए अचीज होगी हो रही है किसरो सवाल सार अग मुझे में टॉर्शिप जॉइंग करना था एक्चुली और उसमें आप ऑप्शन स्टैडेजी सिखाएंगे कि सर ऑफिशन के से टेड़ करना है इप स्टैडेजी किस एड़ करना है जिए हैं और मुझे निलेजी कॉल कर लीज पहला जो आया है तो इस पर दिरेक्टी कॉल करें उपर भी नंबर है 915 उस पर आप कॉल कर लीजे गौरों से फिर आप इंटरेक्ट कर लिए क्यों हमें भी पहले समझना पड़ता है कि आपका कैपिटल कितना है और आप के टाइम कैसा है कि बहुत लोग कैसा है कि करने के लिए multiple चीज़ें आप कर सकते हैं बट आपके हिसाब से वह कौन सी करनी है वह fine-tune आपको करना पड़ता है जैसे कि अगर आप options में भी कर रहे हो तो options में एक अलग-अलग systems होते ratios होते calendars होते debit credit होते हैं अब जिनका capital जादा नहीं है तो वह ratios और calendars नहीं बना पाए तो तो वो जो चीज है कौन सा system करना है आपका timing कैसे और आप किस तरीक से करते हो गहरों से फिर discuss कर लेना तो उसके बाद ही फिर देन कौन सा आप we can suggest की what what you can do, ठीक है? Okay, sir, चीज़े लिए. ये संकीत कुमार ले. बुरुमी, sir. बुरुमी, sir. अच्छा, reverse कैसे करें? अच्छा, reverse कैसे करें? मेन देखें, मेन आपको हमेशे याद रखनी है कि समझ लीजे कि एक, let's say, market एक base build कर रहा है, ठीक है? अब एक base build कर रहा है, अब किसी एक बंदे ने, 15 मेट के candle ने उसको breakdown किया, जैसे Tata Steel में क्या हुआ? ये जो candle है, इसने breakdown किया, ठीक है? अब उसमें क्या हुआ? तो अभी यहाँ पर में है कि मार्केट अगर आपका टार्गेट वन हिट करने से पहले बहुत बार आपको यह याद रखना है कि क्योंकि इसमें वॉल्यूम भी उसमें इतना कोई बड़ा नहीं था इसलिए अपने कहाँ 50% कॉंटिटी से ट्रेट करना था करेक्ट हाफ कॉंटिटी से वॉल्यूम उस पर जितना चाहिए था डॉमिननस उतना नहीं था और सेक्टर भी विडेज के उपर था अब जिस केंडल ने उसको रेंज से निकाला है तो वह अगर मार्केट ने उसको ट्रैप किया है उस केंडल को इंगल्फ नहीं करना चाहिए मार्केट ने बायर ने बिफोर हिटिंग टार्गेट वर तो मार्केट ने क्या किया नीचे उसको जाना नहीं था थोड़ा सा नीचे गया और जो यह कैंडल थी उसको उसने इंगल्फ कर लिया हमने यहां पर समझ गया कि यह जो कैंडल थी यह इसका अराउंड यहां से उस वो अभी उसको नहीं जाना है नीचे क्योंकि उसने जिस केंडल ने ब्रेकडाउन किया या देखिए उससे ज्यादा वॉल्यूम से उसको एंगल करा है तो यहां पे कोई तो भी बड़ा बायर बैठा है अभी जो उसको नहीं जाने दे रहा है तो हमको इस ट्रेड में सेल से निकलना है और सबसे इंपोर्टन चीज है कि हमेशा एसल क्लोजिंग बेसिस पर लगना है बहुत लोग क्या करते है कि सीधा केंडल के ओपर रखते वो नहीं करना है फाइं मिनिट्स के अच्छी डबलो रसी बनी कंफर्म हो गया वॉल्यूम अच्छा हो गया हम निकल उ जो है इसको सेल बाइसाइड भी यह ट्रेड कर सकते थे आइडली यह जो सेटप है सेकेंड आफ में अगर ट्रेड करना है तो यह इसका वन फाइम मिनिट्स में ट्रेड़ेवल था ही डाइब बजब तब तक हम लाइफ सेशन कतम हो गया था तो वह चीज थी कि तब फिर उ से लेट हुआ तो नेक्स टाइम वापस आदर वह बेस बिल्डिंग करेगा या फिर वह एक तरीके से सेकेंड टाइम अगर यह नीचे आता है समझ लीजे यहां पर यह उपर जाने की बज़ए यहां पर फेक मूव देखें अगर नेक्स टाइम यह नीचे आता था फिर उस ताइप में वैसा ही मार्केट जब सेल उफ यह देखिये क्योंकि यह जो स्ट्रेंथ है उसकी वो समझ गया सेलर को कि इसके पास उतनी स्ट्रेंथ लिए कि वह उसको आप उपर रख पाए पीडाओन आते हैं तो वह है इसलिए यह यह ट्रेंट में एक्सपें शेट्रेट क्योंकि यह मॉर्निंग में ट्रैप कर चुका था बट जब तक मुआ आइडली तब तक बहुत लेट हो गया था प्रॉपर जोब हो आए पाके टाइम बस ही वहाँ पी गया और यह ऐसा काफी बार होता है यह आपके बैंक निफ्टी में भी बहुत बार होता है जैसे अरस हम कहना चाहरा नहीं जो जुन का 25 जून के आस पास के वान मदलन पर फिर दो गोड़िया में इस पत्स जुन के बाद से मदलब इस वाब इस यह ए रिट होने तो नाम नाम बताया दो प्रॉपर दो फिर इंडराट से लिट लीट होने इस इस नाम बताया दो करें अब रसों मतलब आप्ता ये वाला है इस में तो बढ़ए चलाए सब्सक्राइब अब कांसे डिल्डिंग कर रहे हैं सब क कौंसा एयसे अभी तक जोने आप उसको सेट अप को गलत लगा अगर इस्तमाल कर रहे होगे तो वह देखना आप यहां पे कौन सा एसल आपका हेट हुआ 20 पर सो फिफ जुलाई या नहीं कौन सा एसल हुआ बराबर ब्रेकडाउन किया और नीचे आया भी वह टार्गेट बांते हैं कोई होगे आपके आता यहां पर तो ट्रेट हाईन ही नहीं क्योंकि PdSreal के बीच में हैं है ना आपने अगर आज का जो इस ने और शाइद आप कन्सिडर करोगे तो आप फस हो गया यह यह भी बगी अंनेयह इस बोज्अ गॉलिदंग कर रहे होगे तो फिर गलत कर रहे है थो वह फ है काम कर गया तो इसलिए मैं आपका है जब भी आप डाउट सॉलिंग में आते हैं तो एक चार्ट स्टॉक के एक्जम्पल और डेट के साथ आया करो तो मतलब क्या है कि यह फेल हो रहा है इसका स्टॉप लाजट हो रहा है यह बात ऐसे हम मतलब ऐसे कि अंदेरे में तीर चलाने सावन हो गई क्योंकि मुझे कैसे समझेगा कि आप कंसेट चुली गलत कर रहे है या फिर आप सही कर रहे है तो नेक्स बार आप जब आओगे अगर सेटप नहीं चल रहा है तो वह भी हम देखेंगे बट चीजे वहां कि वहीं टियर होना चाहिए कि रूल्स तो सबको पता है है ना रूल्स में कोई अपना चीजे नहीं कर रहा है हम भी अभी अपने लाइब सेशन में हमने जो तीन दिन में ट्रेड जो स्टॉक्स सि पहले दो और आज TCS यह successful हुए और Tata Steel भी लेट उसने entry दिया बट चलो मुझे difficult है catch करना बट still उसको छोड़के एक ही stock अपना तीन दिन में fail हुआ है जो कि Tata Steel वह भी hardly 0.5% में निकल गया हम लो बट बाकी सब चले इन्फोसिस TechM Tuesday को उसने target 2 तक दिये तो वही चीज है कि आपको सिखाने का live session का वही रहता है कि conceptual आपके understanding आपकी improve होनी चाहिए है ना वो आपके एक बर improve हो रही है तो आपको फिर difficulty नहीं आगी बट हम concept ही अगर गलत लगा रहे है तो फिर हम फसेंगे ठीक है नेक्स्ट ताइम आप आईएगे डेट के साथ आईएगे तो तभी के अगर दभी मैं discuss करके अपन उसको clear कर लेगी ठीक है यह सठीक है यह सठीक है यह वाशोया निलेज जी है यह वाशोया निलेज जी है अमित साहज एक पावाश कट रहा है एक बार नेटवर्क चेक कर लिए आपको यह समीच जी बोली है यह वाशोया बेंगल से कुल रहा हूं हां बोली आउलिग गूद इवनिग तो मेरा जो पहला सभाल है आपने जो अब देखे इसमें कैसा है कि आपका structure ब्रेक होता है अब यह मार्केट structure मतलब क्या है higher low और lower high में जा रहा है मतलब uptrend downtrend या फिर एक sideways यह तीन टाइप of structure होते है अब यहाँ पे जब आप candlestick के chart देखते हैं तो बहुत बार हमें swings में confusion होता है कि यह structure यह है कि यह है कि यह है कि यह है इसलिए हम लोग यह confusion दूर करने के लिए हम लोग क्या करते है कि वह noise candlestick का हटाने के लिए हेके नाशी यूज़ करते हैं अब हेके नाशी में market जब जा रहा है उपर जब जा रहा है तो यहाँ पर आप देख रहे हो कि market यहां से आप फिर यह structure 0.1 यह 2 फिर यह 3 और यह zone बन गया ठीक है और फिर यहां पर market उसको breakout या breakdown जो भी कर रहा है वो करेगा अब यहां पर तो यहां पर breakdown किया है तो आपको यहां पर समझ में आ रहा है कि आपका जो uptrend है वो uptrend आपका weak हो गया आपका weak हो गया और market mostly reversal के लिए ready हो सकता है यहां से लिखी अब structure का मीनिंग यह है कि जो higher low market में चल रहा था वह higher low market नहीं पर disturb किया ठीक है तो इसका जो breakout breakdown देखना है आपको वह आपको देखना है in 15 गुम्हारा काम जो तुगा आँ कि आवे अमीन कीoni करन सेप और ओ सब्सक्राइब mixture हो सब्सक्रारेब करिए we upon this और और स्फेरीक इसब्सक्रारा को छोगुंध इंध इसाओ निश्थ कुजिक्णा चालो हुआ है आइडली अब मार्केट देखिए यहां से उपर जा रहा था इसने यहां पर यहां पर ब्रेक किया मार्केट में एक सेल आफ है यह डाउंट्रेंड में चला गया अब इसने जो टार्गेट है नीचे फुफ्टीन फैंड वहां तक यह आ गया अब उसके बाद क आउंगे मैं ट्रेट ले सकता हूँ वह बोला है यहां पर यह तो आप्टरेंड जाएगा यह ना अब आपको बता नहीं चले का आप्टरेंड के साइड़िज अब कभी भी सिर्फ ट्रेंड पर डारेक्ट ट्रेट नी लेलना रहता है आपको इससे ट्रेडिंग सेट अप् या तो R.E.B.B. है या तो fake range expansion है अपने वीडियो देखिया है न राइए फेक range expansion है दो चीज़ है उस category में बैटते है वो trading setup है structure ये concept है right structure market में trading setup नहीं है structure एक concept है अब यहाँ पर जो बता रहा है आपका lower high break हो गया तो मतलब market यह बता रहा है कि downtrend break हो गया अब uptrend या sideways दो में से एक ही possibility रहेगी उसके अब यह trading setup है कि नहीं उसको इन दो category में आपको बिठाना है अगर यह base building के बाद break कर रहा है तो yes आप buy side ले सकते हो अगर यह PDL के नीचे आके फिर अपना lower high PDL उपर break कर रहा है और PDL के उपर आ रहा है तो यह है इस case में वो fake range expansion नहीं है क्योंकि प यह करते तो यह आपका base building यहाँ पर market कर रहा है और उसको फिर breakout कर रहा है तो आपका वो WRC से breakout जी जो उसने यहां दिया है यह दिख रहा है WRC से breakout यहां दिया और फिर जो उपर का target है PDL around target है वो उसका hit हो तो यह trading setup मतलब आप structure का concept use करते हो और उसके according rules बनाते हो structure मतलब market य यह वो सिफे concept है तो इसको ट्रेंड बताते है current trend बताते है आपको तो इसको trading के बजाए swing में ज़्यादा करेगा होगा ने कहीं भी लगा आप one hour में लगा कहीं लगा structure आपको देखने है क्यों कि structure आप देखो गे नि तब तक आपको market यह नहीं समझ में आएगा कि कौन dominant है buyer dominant है seller dominant है अभी वो change कब हो रहा है seller से buyer, buyer से seller तो वो आपको नहीं समझेगा ना इसलिए structure देखना तो mandatory है उसके बाद अगर आपका lower या जैसे यहाँ पर lower high भी break हो रहा है और उसके बाद market एक range भी निकल रहा है तो आपके लिए वो double confirmation है कि वो बता रहा है कि market ने एक base build करके उसको breakout कर रहा है मतलब buyer अभी वहाँ पर dominant हो रहा है तो हमें buying side ही वहाँ पर देखना है हम sell side वहाँ पर नहीं देखनेंगे उस trade में तो हमारा एक viewpoint clear हो जाता है कि अब ऐसे market में selling नहीं देखनी है हमें buying opportunity देखनी है जब तक market higher low maintained है तो यहाँ पर buying opportunity आपने देखी तो पर में जाना पड़ेगा one hour का setup देखना पड़ेगा one hour की structure देखने पड़ेगे तो trading setup का आपका जो है उसका prerequisite मतलब उसको पहले आपको structure reading समझना structure reading मतलब है market की analysis हो गई ठीक है trading setup मतलब market में analysis के बाद अब आप execute कर रहे हो तो दोनों में difference है है ना वह बात अभी clear हो गई न और एक सब्सक्राइब और जो स्विंग ट्रेड है उनमें अगर पॉंसल में जो range expansion हो रहा है एक घंड़े के चार्ट में तो उनमें time कौन सा आप पकरना है कौन से टाइम जैसे कि आरे री सेटप में जैसे कि हमें प्टेड हो पर उसमें 11 बज़े के बाद जो ही इसको हम टेड में सेटप करते है तो ऐसे भी स्विंग में क्या है समझा निए मैं स्विंग में आपको आना मैंने बुला है जो हम लोग का इंटरे का जो सेटप है टेटिंग सेटप जो है इसके बाद जो स्टॉप या इंडेक्स जो भी है इसके बाद ब्रेक आउट जो भी देगा हम जाएंगे तो ऐसे ही जो सेटप है स्विंग में कैसे कि वह चार्ट रहता है तो आपका ग्यारा बजे या इसा नहीं रहता है आपको जब ट्रिगर हो जाता है वह आपका वह चार्ट को हम इंट्राटेक्स आप से नहीं ले रहें क्यों की हम p dh p dl का level उसमें इतना importance नहीं होता है स्विंग आप ले रहे हो तो उसमें importance होता है अपना previous week high और लो जैसे pdh p l को फिर हम hight कर देंगे आपका previous week higher low हो जाएगा तो इसमें आपका जो बेस बिल्डिंग है वो previous week high के आसपास होना चाहिए या उसके नीचे होना चाहिए अब जैसे यह देखो यह बेस बिल्डिंग यह प्रिवेस बिल्डिंग नीचे कही तो भी बीच में हो रही है तो यह आपकी बिल्कुल काम की नहीं है क्योंकि यह setup चला नहीं बिल्कुल फे इसका रीजन है तो कि जो बेस बिल्डिंग वो previous week high से बहुत नीचे थी कम से कम 200 नीचे तो कभी भी जैसे इंट्राडे में हम देखते कि या तो previous week प्रिवेस बिल्डिंग होनी चीए प्रिवेस बिल्डिंग होनी चीए या प्रिवेस बिल्डिंग के पास होनी चीए यहाँ पे जो बेस बिल्डिंग है अगर यह आपका यह प्रिवेस बिल्डिंग होनी चीए अब यहाँ पे अगर हम देखेंगे नेक्स्ट इसमें तो य ने आपको reward भी दिया बराबर अब यहां पे जो यह base building हुई है one hour में one hour में भी same minimum आपका आप four candles देख सकते है या फिर आप आपको एक दिन का base building या दो दिन का मिल रहा है तो बहुत ही बढ़िया अब यहां पे भी base building हुई है यह sorry यह 15 minutes आ गया है यह अपना तो आपका यहां पे जैसे है तो हमें आपे four candles देख सकते हैं यहां पे यह base building हो रही है अब यह base building यहां पे हो रही है यह WRC नहीं क्योंकि इसका विक बढ़ा है जब अगर यह अच्छी WRC से breakdown करेगा तो हम definitely इसको sell करेंगे अब यहां पे जो इसके बाद यहां पे WRC से आपको breakout दिया तो यह आपका buy setup है और market ने वहां पे जो 16, 150, 200 का round zone था आपका target वर हिट कर दिया तो base building मतलब आपका simple वहां पे यह चीज होनी चीए कि either वह उसके according उसके पास या उसके नीचे होनी चीए अब यह देखे अब यह जो setup है यह setup यह setup में भी base building हुआ है और उसने उसको breakdown किया बट उसी दिन जिस दिन breakdown किया उसी दिन उस candle को engulf कर लिया गया तो वही के वही exit करना है जिस candle ने base building के बाद breakout किया है वह मतलब आपकी trend initiate करनी वाली candle है उसको अगर market उसी दिन engulf कर रहा है तो वह logic से आपको निकलना है क्योंकि वह reversal के लिए reversal side में आपको वह move मिल सकता है तो opposite side तो यहाँ पर आपको जैसे यह इसने base building breakdown किया और उसके बाद इसका जैसी engulf कर लिया उस trade से हमको तुरंद के तुरंद तभी के तभी निकलना है तो यह उसका concept आपको या target 1 हो गया तो यह target 1 तक आगया अब यह इस time इस week पुरा market sideways था तो अपना वहाँ से उसने sideways हिट करके आ गया और यह base building हो रही थी previous week low यह previous week low है उससे एकदम चिपक के वह base building हो रही थी तो यह applicable है ठीक है वह matter करता है और WRC वह तो देखनी देखनी WRC आपकी वनर में बहुत तगड़ी WRC आपकी अच्छी होनी चीए volume आपका हो जाता अब यह देखिए यह base building कितना perfect उसने यहाँ पर एक base building की आप breakdown दिया और reward भी बढ़िया उसने दिया तो market में कैसा है कि simple चीज जाद रखना है आप पाच setup लोंगे एक setup guaranteed फेल होना है यह कोई भी आप trading setup कोई भी use करता है आपने 100 ट्रेड लिए आपके 100 successful नहीं होंगे यह इस field में possible ही नहीं है और जो इस mindset से market में आता है वो यहाँ पे सिफ फ्रस्टेट होता है पैसा lose करता है क्योंकि आप यह जो field है volatility है market का number one fundamental rule है volatility stop losses क्यों hit होते है stop losses किसी भी trade में होते है इसका मतलब यह नहीं होता है कि आपका logic गलत होता है बहुत बार stop losses इसी लिए होते है कि market की volatility जब बढ़ जाती है तो वो थोड़ा सा wild swings या moves देता है बट यह अगर आपका setup एक logical है जैसे भी भी हमने सीखा है हमने एक range expansion सीखिया अगर आप उसको systematically rule को properly समझ के projection को समझ के जब करोगे तो आपकी उसमें accuracy आपकी 70% below नहीं जाएगी उसका reason है कि market सिफ 5 में से एक बार ही पागल होता है बाकी के time आपको वो reward डे लेता है चार रबा क्योंकि उसको भी move होना है और य fatality होती है उसका reason होता है शेक आउट करना किसको शेक आउट करना जो weak players होता है जैसे कि for example अब यहाँ पर जो यह candle बनी अगर हम देखेंगे ऐसा अगर हम इसमें भी देखेंगे अब आप देखोगे यहाँ मार्केट जब बेस बिल्डिंग में जब ऐसी बनाता है तो even you can see कि बेस के अंदर की जो candle से उससे comparable इसका volume कम होता है तो बहुत बार मार्केट क्या करता है कि ऐसे एक आपको fake move देता है और suddenly जाकि उस candle को मार्केट ने इंगल्फ कर लिया मतलब यह trap हो गया मतलब यह एक तरीके से buyer's trap दे दिया market में इसको projection में के terms में अगर बोलो तो यह buyer's trap मार्केट ने वहाँ पे दिया है बट जब वो breakdown करता है और यहाँ पे जब उसने तोड़ा इसका volume देखो इतना highest volume तो जितना वो clarity dominance है और move भी उसमें फिर जबरदस्त है इस candle को protect किया है क्योंकि seller ने वहाँ पे range से निकाला है तो अगर उसने trap किया है अगर यह buyer's trap के बाद वो निकला है तो आएगा नहीं और यहाँ से वापस बहुत जल्दी sell off आए तो फिर उसके बाद buying यह buying भी कि उसने की यह target one उसने अपना काम कर दिया उसका काम खतम हो गया वापस base building में आया यह base building आपका यहाँ पे market ने बनाया उसको breakout वहाँ पे market नहीं किया और उसके बाद यह जो है वापस आपका अगर उस market खा रहा है क्योंकि आपका space नहीं है अब यह चीज़ याद रखनी है कि हमने यह यह जो base building हो रही है यह previous week low से उपर हो रही है 200 point उपर तो ऐसे base building को आपको ignore करना है swing में हमेशा इसकी यह previous week high को एकदब चिपक के हो रही है तो यह बराबर है previous week low को चिपक के हो रही है यह बीच में हो रही है लोस previous week low के आसपास यह यही reversal और range expansion जोन से था यह कि पिछले week के जो orders गिरे है वो इस zone के नीचे वो orders नहीं गया तो अगर इस current week में उसी zone के आसपास अगर वो base build कर रहे है तो आपको उपर के direction में space मिलता है अगर हम बीच का कोई range expansion लें तो problem है कि उसके बीच में भी तो levels है वो ही पर अटक जाता है जैसी यह बीच में अटक गया और यहाँ पर अगर आप ऐसे trade लोगे तो फज जाओंगे और maximum जो गलती करते हैं जो मुझे trade आते कि यह मेरा इसमें मैंने trade किया मेरा चार्ट ट्रेड लिए है मेरे तीन स्टॉप लॉस लोग गलती यह करते है या तो 99% जो मैंने चार्ट देके जहाँ पर concept गलत तरीके से वो implement करते हैं क्योंकि मैं live session में REBP जो हमने trade किया है लास्ट पाच महिने से हम लोग जो कर रहे है एलिस गीम जिंजर के लिए हमारी accuracy हर बार 70% रहे है उसका reason है कि वो concept को properly implement करना भी आपको आना चाहिए बहुत लोग क्या करते है PDH PDL की बीच की बेजबे लिए अब उसमे क्या कोई sense ही नहीं है आप फस होगे क्योंकि यह concept का जो fundamental rule है वो ही violet कर रहा है उसका step यह है volatility expansion, volatility contraction, volatility expansion यह one two three step है और पहला step ही नहीं कर रहा है वो तो क्या मतलग है आप सिधा दूसरे और तिसरे पर हम जम कर रहे है तो वो तो नहीं चलने वाला यह यह वाला भी है यह previous week लोग की उपर base building हो रहा है उसका कोई importance बट हम लोग क्या देख अरे base building हो रहा है चलो कर लो इसलिए जब वो REBB सिखाया जाता है तो उसमें बता है कि consolidation, base building, volatility contraction कहीं भी नहीं देखना है अगर ऐसा रहता है इतना easily वस कहीं भी consolidation draw करके WRC से breakout करो तो फिर आपको क्या करने की ज़रूरत है उसके zones होते है वही पे होने चाहिए तभी उसका importance है तभी वो track कर रहा है साइडवेश वीक खाय और लो के बीच में याद रखना है कि अगर यह base build हो रहा है market यहाँ पर किसी को भी trap नहीं कर रहा है अट लिस weekly वाले players में तो किसी को भी trap नहीं कर रहा है तो जब वो किसी को trap भी नहीं कर रहा है तो वह कहा से trend चालू करे यहाँ पे इसने इसके नी प्रिवेस विखायर लो के बीच में उसने अनेटी गया साइडवेस विख था तो टार्गेट जब भी मार्केट साइडवेस रहेगा आपको टार्गेट वन के ऊपर नहीं देने वाला यह चीज याद रुखते हैं तो यह कंसेप्ट आपको प्रॉपरली समझना है तभी आप यह ट्रेडिंग सेटप को अच्छे से यूज कर पाएंगे और जब यह नहीं चला जैसे इस केस में इसने ब्रेकडाउन दिया यह नहीं चला एंगल्फ के यहाँ पर हमारा ऐसे लेट होगे हम निकल जाएंगे कोई देंचन विलकुल निकल जाएंगे वहां पर बट जो चीज हमें एक यहाँ रखनी कि मार्केट में आपका चार-पाच आपने ट्रेड्स लिए एक स्टॉप लॉस होना ही होना है और वही पर हमारा रिस्क मैनेजमेंट किकें हो जाता है कि हम इतना माक्सिम लूज नहीं कर अब यहां पर जो चीज है यह प्रिवेस्विक यहीं कर रहा है यहीं के आपर जा रहा है तो नेक्सिट के हाँ अगर नहीं नेक्स्ट मंडे बन जाए है तो यहाँ सेटप यह पी इमञे ждdy और गे जो है ये भी बेस बील्डिंग मार्केट जो है प्रिवेस्वी खाये और लो के बीच में कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर एक तरीके से इसको भी इग्नौर करने हमेशा जो प्रिवेस्वी खाये है और लो है उसके आस-पास ही होनी जाए भले ही वह वो करे ना करे उससे फरक नहीं बढ़ता है बट मैटर करता है कि वहाँ पर आपको इसको इंगर करने है यह एक इंपोर्टन परामेटर रहते हैं इस सेटप को ट्रेट करने है चलो ठीक है चलो गौरफ गौरफ यह देर की चाहिए तिंग कि यह सब्सक्राइब करते हैं अलड़ी 10 15 हो गया है बाकी के डाउट्स हम नेक्स में ले लेंगे अभी थोड़ा सा मुझे कई जाना भी है 10 15 15 20 मिनिट्स के लिए तो हम नेक्स डाउट सॉल्विंग उसमें देख लेंगे और जिन लोग को भी एक कंप्लीट प्रेक्शन है प्रॉपर्ली सीखना लाइव सेशन साभी कल नहीं होंगे लाइव सेशन कल मुझे मार्केट आर्ज में थोड़ा एक दो घंटे आइव टू गो बहार कई तो उसका मैं छोटे बच्चे का वैक्सिनेशन है मतलब तो मुझे वापर जाना पड़ेगा होस्पिटल तो आइम कल लाइव सेशन नहीं होगा बाकी मंडे को और मुस्टी ट महां पर कर लेंगे और एक दिन मुझे लेना है स्काल्पिंग पर जो ऑप्शन बाइंग के लिए हम स्काल्पिंग थोड़ा सा करते है जिनका थोड़ा कम क्यापिटल है उनके लिए यह काफी अच्छा एक चीज आपको सेखने को मिलेगे बट मार्केट थोड़ा स्लो इंट्रेस्टेट है तो कम्प्रीट प्रेक्शन हमारा 13 जुलाई से स्टार्ट हो रहा है उसकी डीटेल्स वेबसाइट पर भी मेंशेंड है जिनको एक हम लोगों से एक परसनल लेवल पर सीखना है और प्रोपर प्रेक्शन को स्क्राच से सीखना है और आपको यहां पर व वक्त करती है उसको बस थोड़ा सा प्राक्टेस करना पड़ता है और सिंपल चीज है मार्केट में हमेशा आपको अपना रिस्क आज मैंने ट्विटर पर पढ़ा था कि बहुत अच्छा एक वर्ड यूज किया प्रोफेशनल रिस्क मैनेजर तो जितना आप एक तरीके से इस इस वाट यू शुड ड्रीम तो भी इन दा मार्केट और काफी बढ़िया मतलब यह वर्डिंग लगी कि आप हरे कंपनी में एक रिस्क मैनेजर होता है आप कहीं भी देखो उसमें और उसका बहुत इंपोर्टन रोल होता है क्योंकि वो कंपनी के एसेट्स को कैसे यू काफी अच्छे-च्छे उनके साइकोलोजी में स्निपेट उसके आते रहते हैं तो इस एक्चुली वेरी गुड वर्ड की प्रोफेशनल रिस्क मैनेजर अगर मार्केट में रिस्क मैनेज करो आपका सेटप की अच्छी है बाकी कोई आपको टेंचन नहीं है तेरे-देरे साइजिंग बढ़ा के हम लोग वो टार्गेट अचीव कर सकते हैं हमेशा याद रखना कि छक्का नहीं वारना है हर बॉल पर यह भी एक रहता है कि मैंने कोई ट्रेड लिया वह जैकपॉट होना चाहिए आपको सिंगल्स डबल्स हमेशा करना है मार्केट डिसाइड करेग इंपोर्टन है बाकी की चीज़ डॉसन मैटर है ठीक है चलो थैंक यू एब्रीवन फोर अट्रेडिंग तो होप लाइज सेशन से आपको कुछ लर्निंग मिली होगी काफी लोगों ने एक ट्रेडिट एंड दे मेड मनी आलसो बट आई होप की जो सीखा है आपने उसको प बेस बिल्डिंग का वो देखते रही है प्रॉपरली कैसे रेक्टेंगल समाफ होते है कैसे है वेक्स इग्नोर होते है वो मैं बार-बार डाउट सुलिंग में काफी बार हम लोगों को डिसकस करते रहते हैं तो उसको एक बार देखे छोटी कैंडल छोटे साइज वो मैटर करते हैं आपके बेस बेल्डिंग के और उसी के अकॉर्डिंग फिर सेक्टर हो स्टॉक को रलेशन को करते हैं यह बी सेकेंड मुस्ट क्रूशल करो ये चार्ट में देखके करो और राधर दन मनी फोकस को अपना स्किल सेट बिल्ट करने के लिए देन डिफिनिटली आपको यहाँ पे मजा भी आएगा and you will be able to do it और फोकस रखो बहुत सारे स्क्राइब करें चला गुटनाइट अव्रिवन ओप यू लेर्न सम्धिंग अलाइट सेशिर में नेक्स्ट मंडे अटुस्टी कॉम कंटीनु करेंगे इल अप्रेट इन देखके गुटनाइट बाइट बाइट